हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और आज का वीडियो है cyclone पे। तो जैसा कि आप सबको पता है, जो चीज़ें मैंने अपने वीडियो में पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी, वही सेम चीज़ें अभी मैडम लेकर आई हैं, अपने मतलब कहानी पूरी सुना रही हैं हमें। आज सुबह उन्होंने बताया कि वो अपना बेटा क्यों नहीं दिखा रही थी वीडियो में, या क्यों उन्होंने ये फ़ैसला लिया था, जो कि जो चीज़ मैं पहले ही फाइनल कर चुकी हूँ कि जैसा प्रीति अपने ससुराल वालों को ब्लैकमेल कर रही है, प्रीतो जी, सेम उनकी राह पे ये मैडम चल रही थी और ये अपने ससुराल वालों को ब्लैकमेल कर रही थी। एक हफ्ते तक, चार पाँच दिन तक इन्होंने ब्लैकमेल करने की ट्राई किया, लेकिन उनको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, है ना, उनको फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन लोगों ने इनके वीडियोस पे व्यूज़ कम कर दिए, इसलिए कर दिए क्योंकि लोगों को, देखिए लोग बच्चे से कनेक्टेड हैं, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं, है ना। इनको तो कोई देखना वैसे भी पसंद नहीं करता, लोग तो बच्चे की वजह से इनको झेल रहे थे। तो जब इनको फील हुआ कि यार बच्चे की वजह से मुझे लोग झेल रहे थे और मैंने उस बच्चे को ही दिखाना बंद कर दिया, तो उस टाइम पे इनको थोड़ा सा फील हुआ। तो तब इन्होंने ये अभी सोचा कि यार मैं वापस बच्चे को, माँ को, सबको दिखाना शुरू कर देती हूँ, क्योंकि बाकी तो मेरे पास और कोई कंटेंट ही नहीं है, है ना। यही तो कंटेंट है कि बच्चा बीमार हो गया, मम्मी बीमार हो गई, मम्मी के साथ ये हो गया, बच्चे के साथ ये हो गया, है ना। और तो इनके पास कोई कंटेंट नहीं है। अब जब बच्चे को ही नहीं दिखाएंगी तो कंटेंट कहाँ से लाएंगी, है ना। तो आप समझ सकते हो इस चीज़ को कि क्यों वापस ये फ़ैसला लेना पड़ा इनको। और ससुराल वालों को बिना मतलब के ये परेशान करने में लगी थी, ये सोच के कि भाई वो लोग इसको फ़ोन करेंगे, मैसेज करेंगे, किसी तरीके से कमेंट करेंगे, कर, मतलब कांटेक्ट करेंगे बेसिकली, और इनको ये रिक्वेस्ट करेंगे कि भैया तू ऐसे मत कर और हमें हमारा बच्चा दिखा दे, ये कर दे, वो कर दे। लेकिन जो कि ससुराल वालों ने कुछ भी नहीं किया, तो इनको समझ में आ गई कि भैया मेरी तरफ से अब सारी चीज़ें गलत हो रही हैं और मेरे को कोई सपोर्ट करने वाला है नहीं, तो जहाँ जो चीज़ें जैसी थी उसको वैसा ही कर देती हूँ, नहीं तो मेरी प्रॉब्लम बढ़ जाएंगी। तो फिर अभी इन्होंने सोचने के बाद ये चीज़ें नॉर्मल करने की कोशिश की है। और <laughs> मुझे अब हंसी भी आ रही है कि जो भविष्यवाणी मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ अपने चैनल के ऊपर, अगर आपने नहीं देखे तो दो से तीन चार वीडियो पहले के वीडियोस देख लीजिएगा, उसमें मैं ऑलरेडी बता चुकी थी कि ये क्यों नहीं दिखा रही है, क्या रीज़न है, सारा चीज़ें क्लैरिफाई किया था मैंने उसमें। तो मेरी समझ और मेरी सोच कितनी सही जाती है मैं समझ चुकी हूँ इस समय, क्योंकि ये जो सोचती है ना वो सोच इसकी मुझे पहले पता चल जाती है कि भैया ये ये चीज़ इसलिए सोच रही है, ये ये काम इसलिए कर रही है, है ना। इतना तो अभी इसके सामने हमें समझ में आने लगा है कि क्या क्या गेम खेल सकती है ये औरत।
तो गाइस ये सब चीज़ें देखने के बाद अब आपको समझ में आ रहा होगा कि मतलब कोई इंसान अपने मतलब के लिए, अपने लिए कोई कितना गिर जाता है ना। मतलब बच्चे का यूज़ करते हैं, परिवार का यूज़ करते हैं और उसके बाद सोचते हैं कि भैया हमें पैसे चार बन जाएं। और अगर ऐसा होता है, इनको लगता है कि भैया सामने कोई बंदा है उसको ब्लैकमेल करना है, तो ये इस हद तक भी चले जाते हैं कि उसकी पसंदीदा चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, गायब करने की कोशिश करते हैं। तो आप सोच सकते हो कि ये औरत कितनी ज़्यादा डीपली चीज़ों को जाकर गंदे तरीके से होछापंती कर सकती है। मतलब क्या ही बोलूँ मैं इसके बारे में, आप देख सकते हो, है ना। और एक तरफ से कहती है कि मैं क्यों ना करूँ, मैं फेस वैल्यू बच्चे की बना चुकी हूँ, ये हो गया वो हो गया। मैं तो ये कहूँगी कि वो बच्चे की किस्मत और ज़िंदगी दोनों ख़राब कर रही है। ये किस्मत तो उसकी यही ख़राब है कि वो इस घर में हो गया है ना। उसकी किस्मत तो सबसे बड़ी यही ख़राब है कि उसको ऐसी माँ मिल गई कि जिसको खुद को कुछ नहीं पता, उसको इतना भी नहीं पता कि भैया घर में खाना जो राशन लाया जाता है उसको यूज़ किया जाता है, उसको खाया जाता है बनाकर, है ना। आपका क्या ही फ़ायदा, आप मंडी से जाके अस्सी अस्सी रुपये किलो वाली सब्ज़ी ला रहे हो, सब कुछ ला रहे हो, लेकिन खाने के लिए आपको ढाबे के ऊपर चालीस रुपये प्लेट का खाना खाना समझ में आ रहा है, बीस रुपये वाला पराठा पसंद आ रहा है। तो मतलब आप सोच सकते हो कि जो इंसान अपने खुद के पेट का सगा नहीं है वो किसी और का या अपने बच्चे का कैसे ही सगा होगा। आप सोचो कि ये मैडम अकेली बैठ के हो वो ढाबे पे खाना खा रही थी आलू के पराठे, तो सोचो उस बच्चे को क्या ही देती होगी ये। मुझे नहीं लग रहा कि उसको खाना भी मिलता है घर के अंदर। अभी मुझे फील आ रही है कि भैया उसको खाना भी नहीं मिल रहा है, और जो चीज़ें मैं देख रही हूँ उस हिसाब से मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि भैया वो बच्चे को खाने के बेसिस पे नहीं है, क्योंकि ये खुद ही बोलती है कि मेरे को दूध पिलाने के लिए भी पड़ोसियों के घर अपने बच्चे को भेजना पड़ता है दूध की बोतल के साथ, कि सामने पड़ोसी लोग खिला देंगे पिला देंगे तो ठीक है, नहीं तो बच्चा मेरे हाथ का खाना नहीं खाता, पीता नहीं है कुछ मेरे हाथ का दूध वूध। तो मतलब ये कहने का मतलब, तो आप लोग सोचिए कि जो भी हम सबके घर में कोई ना कोई बच्चा तो छोटा है ही, है ना, चाहे वो अपना हो चाहे वो किसी और का बच्चा हो, बच्चे तो होते ही हैं, हमने बच्चे बहुत सारे देखे भी हैं, है ना। तो आप लोग समझ सकते हो कि भाई बच्चा अगर अपने घर में खाना पीना ही नहीं खा रहा, उसको खाना पा, पानी और दूध पिलाने के लिए पड़ोसियों के घर कौन सा मतलब इंसान भेजता है। आज तक मैंने ये बात नहीं सुनी थी, मतलब आज मैंने पहली बार लाइफ में ये बात सुनी है कि बच्चे को खाना खिलाने के लिए पानी दूध पिलाने के लिए मैं दूसरे के घर भेजती हूँ, पड़ोसी मेरे बच्चे को खाना खिला भी देते हैं और वो खा भी लेता है, लेकिन वहीं मैं खिलाती हूँ तो मेरे हाथ से नहीं खाता। तो ये आप समझ लीजिए कि ऐसा होता है, ये होता है, वो होता है, ऐसी बातें तो मुझे नहीं लगता यार माँ से बढ़कर कोई भी औरत, कोई भी आंटी, कोई भी ऐसा कोई होता होगा कि भाई वो खाना खिलाए और बच्चा खा ले, मुझे नहीं लगती ये चीज़ें, है ना। तो इनके घर में तो इनकी मम्मी खुद है, नानी के अगर वैसे तो माँ के हाथ का खाना चाहिए बच्चे को, क्योंकि बच्चे सबसे ज़्यादा माँ अच्छे से संभाल सकती है, मुझे ऐसा लगता है। उतना पिता भी नहीं संभाल पाता जितना माँ संभाल लेती है, और माँ अपने बच्चे को जो चीज़ कहती है वो बच्चा कर लेता है, कहना मान लेता है। लेकिन यहाँ तो सब कुछ उल्टा ही दिखाई दे रहा है। और ये सोशल मीडिया में मैसेज भी उल्टे उल्टे ही देती है कि अगर बच्चा खाना ना खाए ना, उसको पड़ोसियों के घर खाने के साथ भेज दो तो वो पूरा ख़त्म कर देगा, वो वहाँ खाना खा लेगा, ये कर लेगा, वो कर लेगा। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा होता है इनकी लाइफ में, इसलिए होता है क्योंकि माँ को खाना खिलाने का समय ही नहीं होता, सारा समय वो बिजी बिज़ी रहती है कि फ़ोन में घुसी रहूँ, वीडियोज़ में घुसी रहूँ, या फिर मैं किसी और से प्यार मोहब्बत बांट लूँ अपना, है ना। अगर तुम्हारे पास समय हो तो तुम अपने बच्चे को खाना अच्छे से खिला पाओ ना। तुम्हारे पास तो खुद के खुद के खाना खाने का समय नहीं है, तुम तो होटल पे ढाबे पे बीस रुपए के पराठे ढूंढती हो तो वो पराठों से अपना पेट भर रही हो। क्या फ़ायदा है ऐसा पैसा कमाने का जो दो रोटी भी चैन की ना खाओ, क्या फ़ायदा है ऐसे पैसों का? मैं ये पूछना चाहती हूँ, जो तुमने दो झोपड़े खरीद लिए, उन झोपड़ों का क्या फ़ायदा जब उनमें रह नहीं सकते हो तुम ढंग से, खाना नहीं खा सकते हो। अभी आज इसने झूठा एक्सक्यूज़ दिया, हमारे घर में किचन वर्किंग नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो मतलब इनकी किचन वर्किंग आज नहीं है, हैं? वैसे तो इनकी वर्किंग थी, लेकिन मैंने तो इनको तीन सालों में हमेशा ढाबे पे ही नज़र आई है मुझे ये मैडम, कभी मुझे किचन में नज़र ही नहीं आई कि भैया किचन का कुछ खा रही है ढंग का बना के कुछ ऐसा वैसा, है ना। तो गाइज़ आप लोग अपने कमेंट में राय दीजिएगा। मुझे तो देखो बहुत ज़्यादा गुस्सा चढ़ जाता है इसकी वीडियो देख के, तो मैं वही बातें बोलती हूँ जो मेरे को इसकी वीडियो में दिखाई देती हैं। तो चलिए इस वीडियो का एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो आएगी कमेंट सेक्शन वाली, तो आप लोग देख लीजिएगा, कम्युनिटी डाल दूँगी इसके वीडियो के बाद में, तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।